नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ न्यूज़ और मैं आपके साथ रिया साहू। रायपुर के न्यू राजेंद्र नगर इलाके में स्थित साईं बाबा हॉस्पिटल में एक बड़ी लापरवाही सामने आई है। यहां एक महिला और उसके गर्भ में पल रहे बच्चे की जान चली गई। घटना के बाद महिला के परिजन बेहद गुस्से में हैं। अस्पताल प्रबंधन पर लापरवाही करने का आरोप लगाया जा रहा है। दूसरी तरफ अपनी गलती मानने की बजाय इधर-उधर की बातें कर साईं बाबा हॉस्पिटल के डॉक्टर मामले को रफा-दफा करने की कोशिश में है। महिला रागिनी चौरसिया का ऑपरेशन होने वाला था। गर्भवती रागिनी चौरसिया को ऑपरेशन से ठीक पहले एक Injection लगाया गया। परिजनों के मुताबिक इसके बाद उसकी तबीयत बिगड़ी और अचानक मौत हो गई। इस घटना के बाद अस्पताल में मौजूद बाकी मरीज के परिजन भी डरे हुए हैं। महिला के परिजनों ने बताया कि अचानक उल्टियां होने की वजह से महिला को Injection दिया गया था। परिजनों का दावा है कि जो Injection दिया जाना था उसकी जगह दूसरी Injection देने की वजह से महिला की तबीयत और बिगड़ी और उनकी मौत हो गई। इस वक्त महिला के परिजन अस्पताल में ही मौजूद है और प्रसूति वार्ड में गहमा-गहमी का माहौल बना हुआ है। साईं बाबा अस्पताल के डॉक्टर आशीष महोबिया ने महिला के परिजनों के आरोप को गलत बताया। उन्होंने कहा कि महिला के घर वाले जो बात कह रहे हैं वो सिर्फ आरोप है, जो कि गलत है। महिला का ब्लड प्रेशर बढ़ गया था, बाथरूम जाते वक्त उनकी मौत हुई। ये बेहद दुर्भाग्यजनक दुखद घटना है। अस्पताल की तरफ से हमने पुलिस को सूचित किया है। हम हर जगह की जांच में सहयोग करने को राजी है।